क्या आपने पहले वाले वीडियो को नहीं देखा अभी तक? क्या बात कर रहे हैं आप, पहले वाले वीडियो को अभी तक नहीं देख रहे हैं stack के? तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप जाकर पहले वाले वीडियो को देखें। उसमें मैंने आप लोगों को बताया है कि stack होता क्या चीज़ है, कैसे कैसे क्या इंप्लीमेंटेशन का तरीका होता है, क्या क्या मेथड्स होता है। आज वही चीज़ को हम लोग करके देखने वाले हैं, इंप्लीमेंट करने वाले हैं stack को एरे की मदद से, और कई तरह के जो मेथड्स है, push, pop, peek, empty, full, ये सब मेथड सब कुछ चेक करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से हम लोग एरे से उस stack को बना सकते हैं जो कि अब हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए इमेज को पहले चेंज करते हैं, इस इमेज पे हम लोग बाद में आएंगे। तो यहाँ पर हम लोग पहले वाले इमेज पर आ चुके हैं जो कि हम लोग को अभी देखना है। ये एक सिंपल सा एरे है, ये आपको यहाँ पर जो दिख रहा है ये सिंपल सा एक एरे है। हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग इसी एरे को इस तरह का एक stack बना देंगे। आप लोगों को मैंने बताया था कि एक एक करके जो बुक रखा जाता है, ये मान लीजिए एक बुक है, ये बुक है, ये बुक है, इस तरह से एक एक करके बुक रखा जाता है। और ये लास्ट इन फर्स्ट आउट पे काम करता है, यानी कि लास्ट में जो भी एलिमेंट घुसेगा, यानी कि वन यहाँ नंबर है, यहाँ पर वन, तो जो लास्ट में यहाँ पर घुसा है तो वो सबसे पहले निकल जाएगा, आप निकालने जाएंगे तब। तो हम लोग इसको कैसे परफॉर्म करेंगे, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक एरे बनाएंगे जो कि कितना भी साइज का होगा, जो कि यूज़र चाहता है, जैसे कितना भी एरे का साइज कितना भी हो सकता है, बीस, चालीस, जो कि यूज़र बोलेगा उतना बड़ा हम लोग एरे बनाएंगे। और टॉप को हम लोग करके रखेंगे माइनस वन। टॉप बेसिकली क्या स्टोर करने वाला है, जो एरे का सबसे लास्ट वाला एलिमेंट होगा उसका इंडेक्स नंबर टॉप स्टोर करने वाला है। क्या स्टोर करेगा टॉप, कमेंट सेक्शन में लिखिए। टॉप स्टोर करेगा सबसे लास्ट वाले एलिमेंट का इंडेक्स। जैसे कि यहाँ पर अभी टॉप पे वन है, हम लोग क्या करेंगे कि टॉप को फर्स्ट में जब पूरा stack एम्प्टी है, एरे में कोई एलिमेंट नहीं डला हुआ है, तब हम लोग टॉप को माइनस वन करके रखेंगे। उसके बाद एक एक कर कर हम लोग एलिमेंट डालेंगे। मान लीजिए सबसे पहले एलिमेंट जो एरे में डाला गया वो टू है, तो टॉप का वैल्यू बढ़ाकर माइनस वन से जीरो हो जाएगा। तो टॉप पे कौन आ गया, मान लीजिए ये सारा कोई एलिमेंट है ही नहीं, एरे में सिर्फ ये टू एलिमेंट है, तो टॉप पे सबसे ऊपर आपको कौन सा चीज, कौन सा नंबर दिखाई देगा, वो टू दिखाई देगा। तो यहाँ पर टॉप का वैल्यू हो जाएगा जीरो, जो कि रिप्रेजेंट करेगा टू वाले इंडेक्स को। उसके बाद क्या हुआ कि आपने एरे में एक और एलिमेंट डाला जो कि यहाँ पर फाइव है, तो टॉप पे अब कौन दिखाई पड़ने लगेगा, टू तो अब ढक जाएगा, अब टॉप पे आ जाएगा फाइव, तो उसका इंडेक्स नंबर जो कि यहाँ पर वन है वो टॉप में स्टोर हो जाएगा। आपको ये समझ में आ रहा है। फिर उसी तरीके से मान लीजिए आपने सेवन डाला तो टॉप में क्या, टॉप क्या स्टोर करने लगा, टू को स्टोर करने लगेगा। और फिर उसी तरीके से आपने वन को डाला तो यहाँ पर वो उसका इंडेक्स नंबर जो कि थ्री है उसको स्टोर करने लगेगा। यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग ये भी चेक लगाएंगे कि जो stack है वो भर गया है या फिर stack अभी भी जगह है, stack में अभी भी जगह है। हम लोग वो चेक कैसे लगाएंगे, जैसे कि मान लीजिए मैंने यहाँ पर एरे एक बनाया, मान लीजिए दस या कितना यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सिक्स साइज का यहाँ पर मैंने एक एरे बनाया। अब यहाँ पर जब छठवां वाले यानी कि जो फिफ्थ इंडेक्स है, यानी कि ये फोर वाला इंडेक्स है, ये फाइव वाला इंडेक्स है, इस इंडेक्स पे यानी कि सिक्स्थ वाले पोजीशन पे और फिफ्थ वाले इंडेक्स पे अगर कोई एलिमेंट आ जाता है तो ये एरे फुल हो गया। अब जब एरे पूरा भर गया तो एरे के अंदर क्या आप कोई और एलिमेंट डाल सकते हैं?
आप कोई और एलिमेंट नहीं डाल सकते, यानी कि ये जो डब्बा था, ये जो यहाँ पर ये डब्बा दिखाई दे रहा है, आपका जो डब्बा था बुक भरने वाला, उसमें अब और ज़्यादा किताब नहीं आ सकता। यानी कि stack जो है, यहाँ पर ये stack जो है इसमें अब और कोई एलिमेंट नहीं घुस सकता, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, stack ओवरफ्लो। यानी कि stack अब भर चुका है, अब इसके अंदर और कुछ नहीं आ सकता, और कोई एलिमेंट नहीं आ सकता। और उसी तरीके से जब टॉप का वैल्यू माइनस वन रहेगा, इसका मतलब क्या हुआ कि एरे में कोई वैल्यू ही नहीं है, तो उसको बोलते हैं stack अंडरफ्लो। यानी कि stack में कोई भी वैल्यू नहीं है, stack में क्या है, कोई भी वैल्यू नहीं है। जब एरे में कोई भी वैल्यू नहीं रहेगा तब हम लोग उसको बोलेंगे stack अंडरफ्लो, जो कि हो जाएगा यहाँ पर तब जब एरे के अंदर कोई वैल्यू नहीं पड़ा रहता और टॉप का वैल्यू माइनस वन होता है। तो ये आपको समझ में आ गया। तो यहाँ पर अब देखते हैं, अच्छा काम करते हैं, पहले इसका कोड देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा ये stack नाम का एक क्लास है। चलिए मैं आप लोगों को stack नाम का वो क्लास दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए क्लास stack है, stack नाम का बना है क्लास, और उसमें साइज नाम का एक वेरिएबल है जो कि क्या स्टोर करेगा, जो एरे यहाँ पर हम लोग बनाने वाले हैं stack को इंप्लीमेंट करने के लिए उसका साइज। यहाँ पर सिक्स साइज यानी कि यहाँ पर छह एलिमेंट ज़्यादा से ज़्यादा आप स्टोर कर सकते हैं। आप 80 का बना सकते हैं, 100 का बना सकते हैं, 200 का, जितना मर्जी यूजर चाहे उसका बना सकते हैं। आप यूजर से इनपुट ले सकते हैं। यहाँ पर हम लोग यूजर से इनपुट नहीं लेना है, डायरेक्ट हम लोग खुद डाल रहे हैं। तो यहाँ पर साइज कितना भी हो सकता है और वही उतना ही साइज का एरे बनेगा। और यहाँ पर टॉप में माइनस वन ही स्टोर होने वाला है, क्योंकि जो पहला जब हम लोग शुरुआत करेंगे तो टॉप का वैल्यू क्या रहेगा, टॉप का वैल्यू माइनस वन ही रहेगा, क्योंकि अभी एरे में कोई एलिमेंट नहीं आया है, तो टॉप का वैल्यू माइनस वन हो जाएगा। तो ऊपर जैसे ही हम लोग आते हैं, यहाँ पर हम लोग एक स्टेटमेंट देखते हैं जो कि हम लोग बहुत दिन से, यानी कि जब से स्टार्ट किया हमने देखा ही है। तो ये क्या है, stack नाम का एक क्लास है जो कि यहाँ पर जो यहाँ पर आपका क्लास है, यहाँ पर ये वाला जो क्लास है इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, stack नाम का क्लास है, उसका हम लोग यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं जिसका नाम एस रखा है हमने। उसके बाद क्या लिखा है, न्यू stack. तो एस में क्या हो जाएगा, जो ऑब्जेक्ट बनेगा उसका एड्रेस स्टोर हो जाएगा। फिर यहाँ पर हम लोग system dot out dot print L N size कर रहे हैं, तो ये कोई करने का जरूरत नहीं है, आप कर सक-, करके चेक कर सकते हैं। तो इस, इसका जो साइज है अभी फिलहाल जीरो दिखाएगा। क्यों जीरो दिखाएगा, क्योंकि हमने साइज अभी सेट नहीं किया है। तो इसके काम कर देते हैं, हटा ही देते हैं, इसको हटा देते हैं। और अब आप देख रहे होंगे यहाँ पर एस डॉट टॉप को मैंने माइनस वन किया है और यहाँ पे भी एस डॉट टॉप को माइनस वन किया है। तो आप यहाँ पर दो बार करने से अच्छा आप चाहें तो बाद में टॉप के वैल्यू को माइनस वन कर सकते हैं, और नहीं तो पहले ही जनरली आपका क्या होगा कि टॉप का वैल्यू माइनस वन ही रहेगा स्टार्टिंग के केस में, तो यहाँ पर ऊपर में लिखने का कोई जरूरत नहीं है। तो टॉप के टॉप का वैल्यू जो माइनस वन मैंने बाद में सेट किया था उसको हटा दिया मैंने।
अब हम लोग यहाँ पर क्या देख रहे हैं, S dot size is equals to ten और S dot A R is equals to new int ten. ये क्या हुआ, यहाँ पर जो एस डॉट ए आर है, एस डॉट ए आर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जो आपका एरे है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है और उसी एरे को बना रहा है और उसमें कितना एलिमेंट स्टोर हो सकता है, टेन। आप इस तरह से टेन ना दें तो बेहतर रहेगा, इस तरह से टेन ना दें, आप यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं S dot size, S dot size लिखें तो यहाँ पर आपने जो वैल्यू सेट किया वही यहाँ पर भी आ जाएगा। आप यहाँ पर टेन सेट करें, ट्वेंटी सेट करें, उसी हिसाब से ये एरे बन जाएगा उतना साइज का। अब यहाँ पर लिखा है चेक एम्प्टी, यहाँ पर हम लोग एम्प्टी है कि नहीं ये चेक करते हैं, पहले रन कर कर देखते हैं। अभी तो हमने कोई एलिमेंट इसमें ऐड किया नहीं है तो इसको रन कर कर देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एम्प्टी लिखकर आ चुका है। अब देखते हैं क्या क्या मेथड्स होने वाला है। तो यहाँ पर एम्प्टी stack मैंने आपको दिखाया कि अभी हमने कोई एलिमेंट नहीं डाला तो उस समय जो stack था वो एम्प्टी था, एरे में हमने कोई एलिमेंट नहीं डाला तो और जो stack जो बनने वाला था उसमें भी कोई एलिमेंट नहीं था, तो उसको हम लोग कहेंगे एम्प्टी stack, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर आप कोई एलिमेंट इसमें पुश करते हैं, ऐड करते हैं, तो यहाँ पर ऐड करने को क्या बोलते हैं हम लोग, पुश बोलते हैं। आप अगर कोई एलिमेंट ऐड कर रहे हैं एरे में या फिर stack में, वही एरे, एरे ही तो stack है यहाँ पर, तो यहाँ पर एरे या फिर stack में आप कोई एलिमेंट ऐड कर रहे हैं, एरे में आपने कोई नया एक एलिमेंट डाला तो उसको यहाँ पर क्या बोलते हैं, stack में पुश करना बोलते हैं, यानी कि वन हमने stack में पुश कर दिया, यानी कि ऐड कर दिया। और उसी तरीके से यहाँ पर टू को पुश किया गया। ये पुश का मतलब जनरली हो गया, यहाँ पर पुश का मतलब हो ही गया कि आप लोग कुछ ऐड कर रहे हैं, कोई एलिमेंट यहाँ पर नंबर कुछ या स्ट्रिंग जो भी है वो आप ऐड कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर पॉप का मतलब क्या होता है, पॉप का मतलब ये होता है कि जो ऊपर वाला एलिमेंट है, जो कि यहाँ पर टू है, जो सबसे टॉप पे जो एलिमेंट है उसको प्रिंट करो और उसको इस stack में से बाहर कर दो, यानी कि stack में से हटा दो इसको, stack में से क्या करो, हटा दो इसको। अब एक एक करके हम लोग सारे मेथड्स को देखने वाले हैं। यहाँ पर चेक एम्प्टी वाले मेथड को सबसे पहले चेक करते हैं। तो ये रहा check empty method. Check empty method में देखिए हम लोग यहाँ पर क्या भेज रहे हैं, एस भेज रहे हैं, यानी कि वो ऑब्जेक्ट भेज रहे हैं। उसके बाद क्या हो रहा है कि if S dot top is equals to equals to minus one. मैंने आपको बताया कि जब भी स्टार्ट होगा, आपने कुछ जब तक कोई एलिमेंट आप पुश नहीं करेंगे तब तक टॉप का वैल्यू क्या रहेगा, माइनस वन रहेगा। माइनस वन अगर रहता है तो क्या करो कि प्रिंट कर दो यहाँ पर कि एम्प्टी है बता दो और रिटर्न करो ट्रू। रिटर्न ट्रू यहाँ पर बुलियन वैल्यू रिटर्न कर रहा है कि हाँ ये है जो, जो हम लोग यहाँ जो एरे है या फिर stack है वो अभी एम्प्टी है, तो वो ट्रू बता दे रहा है। और मान लीजिए टॉप का वैल्यू माइनस वन से ज़्यादा होता है, zero one two three four, यानी कि एटलीस्ट उसमें एक वैल्यू तो है, तो यहाँ पर क्या करो कि रिटर्न कर दो फॉल्स, फॉल्स रिटर्न कर दो, मतलब बोल दो कि ये एम्प्टी नहीं है। ये आपका पहला मेथड हो गया। अब उसके बाद यहाँ पर एक और मेथड है जो कि यहाँ पर चेक फुल stack. अब ये चेक करेगा कि जो आपका एरे है, ये आपका यहाँ पर सिक्स मतलब सिक्स साइज का एरे है यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर छठवें वाले पोजीशन पे भी कोई एलिमेंट हो जाता है तो इसका मतलब ये एरे खत्म हो चुका है और stack फुल हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए क्या चेक करा, if s dot top is equals to equals to s dot size minus one, minus one. Size यहाँ पर देखिए, साइज यहाँ पर क्या है, सिक्स है यहाँ पर, तो सिक्स माइनस वन फाइव, तो लास्ट इंडेक्स को अगर रिप्रेजेंट कर रहा है टॉप, तो क्या हो गया कि stack जो है फुल है। उसके बाद यहाँ पर प्रिंट करो कि ये जो stack है ये फुल है, और उसके यहाँ पर रिटर्न ट्रू कर दो। चेक फुल में क्या रिटर्न ट्रू करेगा कि ये जो stack है वो फुल है। और अगर ऐसा नहीं है, यानी कि अगर एस डॉट टॉप यानी कि टॉप अगर लास्ट वाले एलिमेंट को अभी रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, तो क्या रिटर्न करो, फॉल्स रिटर्न करो। ये आपको समझ में आ गया, चेक फुल चेक एम्प्टी समझ में आ गया। अब पुश को देखेंगे हम लोग, पुश कैसे करना है। अब आते हैं हम लोग ये वाले डायग्राम में। पुश करते समय मैंने आप लोगों को बताया कि हम लोग जो भी कोई एलिमेंट जो भी नंबर है टू को मान लीजिए पुश करना चाहते हैं हम लोग पहले बार में, तो हम लोग क्या करेंगे कि जो एरे है उसमें उस नंबर को ऐड कर लेंगे, यानी कि A zero is equals to two कर देंगे, और टॉप का वैल्यू जो कि फर्स्ट केस में माइनस वन के बराबर था उसको बढ़ा कर कर देंगे हम लोग क्या, बढ़ा कर कर देंगे हम लोग जीरो, जो कि रिप्रेजेंट करने लग जाएगा टू के इंडेक्स को। आपको समझ में आया। उसी तरीके से जब हम लोग फाइव को ऐड करने जाएंगे तो एरे ए वन यानी कि फर्स्ट वाले पोजीशन पे, फर्स्ट वाला पोजीशन नहीं, फर्स्ट वाले इंडेक्स पे फाइव को ऐड कर लो और उसी इंडेक्स को स्टोर कर लो टॉप में। ठीक है, आपको ये समझ में आया। तो पुश उसी तरह से होगा, जैसे जैसे एलिमेंट बढ़ते जाएगा। अगर वो stack फुल नहीं है, stack अगर फुल नहीं है तो एलिमेंट ऐड होता जाएगा और उसका इंडेक्स नंबर टॉप में स्टोर होता जाएगा। तो वो कैसे कर रहे हैं हम लोग देखते हैं यहाँ पर, stack void push stack S, यानी कि जो stack टाइप का जो ऑब्जेक्ट है उसको भेजो, और उसके बाद यहाँ पर इंट डेटा, डेटा मतलब क्या कि जो भी नंबर है जो कि आप ऐड करना चाहते हैं उसको भेजिए। उसके बाद यहाँ पर क्या है, if check full S, यहाँ पर सबसे पहले ये चेक कर लेना तो जरूरी है ना कि पहले आप मान लीजिए एरे फुल हो चुका है और आप उसमें कुछ ऐड करना चाह रहे हैं तो वो तो होगा नहीं, तो इसीलिए यहाँ पर चेक फुल किया जा रहा है, यानी कि अगर चेक करो कि ये फुल है कि नहीं, अगर फुल होता है तो क्या करो कि यहाँ पर प्रिंट करा दो system dot out dot print L N stack overflow. Stack overflow आपने ये वेबसाइट का नाम भी सुना होगा, बहुत ही हेल्पफुल वेबसाइट है, आप जाकर वहां पर चेक कर सकते हैं, बहुत चीज़ों का सॉल्यूशन वहां पर मिलता है। तो यहाँ पर stack ओवरफ्लो प्रिंट कर दो। आप अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर stack फुल है यानी कि एरे फुल है, एरे में और कोई एलिमेंट नहीं जा सकता, तो stack ओवरफ्लो कहते हैं उस सिचुएशन को। उसके बाद यहाँ पर एल्स कंडीशन है। एल्स कंडीशन में क्या लिखा है, system dot out dot print L N pushed successfully. यहाँ पर एल्स कंडीशन में आया तो इसका मतलब ही हो गया कि अब हम लोग इसमें पुश कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हम लोग पहले ही चेक करके आ रहे हैं कि ये stack भरा हुआ नहीं है। उसके बाद यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, S dot A R plus plus S dot top is equals to data. यहाँ पर एस डॉट ए आर, इसको एक काम करते हैं, इस तरह से नहीं लिखते हैं, इसको हटा देते हैं।
हम लोग क्या करते हैं कि इसको इस तरह से लिखते हैं, एस डॉट टॉप, ये क्या लिख दिया मैंने, top is equals to S dot top plus one. तो जो हमने पहले लिखा था तो वही यहाँ पर हमने इसको ऐसे करके लिख दिया। तो हम लोग क्या क्या बोल रहे हैं कि सबसे पहला सिचुएशन मान लीजिए जब हम लोग टू को ऐड कर रहे हैं यहाँ पर, जैसे कि ये टू को हम लोग पहला एलिमेंट ऐड करने जा रहे हैं, तो टॉप का वैल्यू क्या रहेगा, माइनस वन। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं कि जो टॉप का जो वैल्यू है उसको बढ़ा के कर दो जीरो, यानी कि माइनस वन यहाँ पर रहेगा और प्लस वन आप करेंगे तो जीरो हो जाएगा, तो वो फर्स्ट वाले इंडेक्स को रिप्रेजेंट करने लग जाएगा। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं उसके बाद एस डॉट एरे, जो एस का जो ऑब्जेक्ट हमने stack का जो ऑब्जेक्ट बनाया था उसमें जो एरे प्रेजेंट है उसका जो कौन सा वाला index S dot top, S dot top किसको रिप्रेजेंट करा है, अभी जीरो को रिप्रेजेंट करा, उस वाले पोजीशन पे डेटा को डाल दो। तो क्या आपको ये समझ में आया ये पुश हो गया? कैसे पुश हो गया? हमने क्या किया सबसे पहले कि टॉप का जो वैल्यू था पहले यहाँ पर स्टार्टिंग कंडीशन में माइनस वन रहेगा और उसके बाद मान लीजिए बढ़ाते बढ़ाते टॉप का वैल्यू कुछ भी हो सकता है। टॉप का वैल्यू मान लीजिए आपने यहाँ पर पहले एलिमेंट को डाल दिया, जीरो हो गया, तो टॉप का वैल्यू अभी क्या है, जीरो। जब हम लोग फाइव डालने जाएंगे तो टॉप प्लस वन करेंगे तो वन हो जाएगा, तो फर्स्ट वाले इंडेक्स पे वो डेटा को फिर डाल देगा। तो उसी तरीके से ये चलते चला जाएगा और एक मैसेज दे देगा हम लोगों को कि जो आप पुश करना चाहते हैं तो वो पुश हो गया सक्सेसफुली। अब आते हैं यहाँ पर पॉप पे। पॉप में हम लोग क्या करेंगे कि मान लीजिए हम लोग वन को पॉप करना चाहते हैं। पॉप का मतलब ये हो गया कि जो टॉप पे जो एलिमेंट है उसको प्रिंट करवा दो और उसको stack से बाहर निकाल दो। हम लोग जो वन को अगर मान लीजिए हम लोग पॉप फंक्शन को रन करते हैं तो क्या होगा कि ये वन बाहर निकल जाएगा और टॉप जो पॉइंटर है, टॉप पॉइंटर नहीं है, टॉप एक वेरिएबल है, वो किसको रिप्रेजेंट करने लग जाएगा, सेवन को रिप्रेजेंट करने लग जाएगा। तो हम लोग हम लोग के पास ये खो गया, हम लोग के पास अब ये है नहीं। तो अब stack में टॉप किसको रिप्रेजेंट करने लग जाएगा, सेवन को रिप्रेजेंट करने लग जाएगा। तो जब भी आप वापस से पॉप करेंगे तो सेवन बाहर निकलेगा और टॉप फिर क्या किसको रिप्रेजेंट करने लग जाएगा, फाइव को। तो क्या आपको ये समझ में आ रहा है? क्या आपको ये समझ में आया? पॉप करने से क्या होगा कि जो टॉप वाला एलिमेंट है वो बाहर निकलेगा और टॉप का वैल्यू एक कम हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप, आप लोग अगर मान लीजिए पॉप करते हैं तो इंडेक्स नंबर थ्री पे था तो वन को वो प्रिंट करवा देगा और उसके बाद टॉप का जो वैल्यू वो घटा के टू पे ले आएगा। और हम लोग पॉप कब नहीं कर सकते जब stack अंडरफ्लो है, यानी कि टॉप का वैल्यू माइनस वन है, इस stack में कोई एलिमेंट है ही नहीं, तब हम लोग इसमें से पॉप नहीं कर सकते। तो यहाँ पर उसको देखते हैं, if check empty S, हम लोग चेक कर रहे हैं क्या ये जो हमारा stack है उसमें कोई एलिमेंट है भी या फिर नहीं है। अगर नहीं होगा तो हम लोग उसमें से क्या, अब डब्बा खाली है तो उसमें से आप क्या ही निकालिएगा, डब्बा में से कुछ निकलेगा थोड़ी, तो डब्बा में कुछ होना तो चाहिए पहले निकालने के लिए। तो हम लोग वही चेक करें क्या ये डब्बा खाली है। अगर ये डब्बा खाली होता है तो यहाँ पर मैसेज दे दो stack अंडरफ्लो। अगर ये डब्बा खाली नहीं है तब एल्स कंडीशन में आओ, system dot out dot print L N S dot A R S dot top minus minus one.
यहाँ पर ये क्या हुआ, यहाँ पर कहा गया कि जो एस का जो ए आर है यानी कि एरे है और उसका जो एस डॉट टॉप पोजीशन है, टॉप जिसको भी रिप्रेजेंट कर रहा है, इस, इस वाले, ये क्या हो गया, इस वाले सिचुए-, इस वाले सिचुएशन में वन को रिप्रेजेंट कर रहा है और इंडेक्स कौन सा है, इंडेक्स थ्री है। तो थ्री को जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो थ्री वाले एलिमेंट को प्रिंट कर दो और थ्री वाले एलिमेंट को प्रिंट करने के बाद माइनस माइनस, यानी कि जब भी टॉप का वैल्यू वापस से कहीं पे यूज में आता है तो एक घटा दो। यानी कि सिंपल सा कहने का मतलब यही है कि जो टॉप पे यानी कि थ्री है, थ्री वाले एलिमेंट को पहले प्रिंट करो और जो टॉप का वैल्यू उसको घटा दो। आप इसको इस तरह से भी लिख सकते थे। मान लीजिए आपने कोई वेरिएबल बनाया, मान लीजिए टी बनाया और आपने एस डॉट टॉप किया, आपने इसको स्टोर किया, ठीक है। और उसके बाद आपने क्या किया कि S dot top minus is equals to S dot top minus one किया आपने, ठीक है। अब यहाँ पर आप टी को यहाँ पर ऐसे रिप्लेस कर सकते हैं। तो इसका मतलब भी वही सेम ही हुआ। इसका मतलब हमने क्या किया, जो टॉप वाला पोजीशन था उसको हमने एक वेरिएबल में स्टोर कर लिया जिसका नाम था टी, और उसके बाद टॉप का जो वैल्यू है उसको घटा दिया, एक से घटा दिया हमने, और यहाँ पर उसको प्रिंट करवा दिया, ठीक है। तो आपको पॉप समझ में आ गया। अब मैंने आप लोगों को बताया था कि पीक भी एक मेथड होता है। पीक करने का मतलब क्या हुआ कि आप डब्बा में ऊपर से झाँक रहे हैं, डब्बा में बहुत सारा किताब भरा हुआ है, आप ऊपर से झाँक रहे हैं, आपको दिखा कोई बढ़िया सा जावा किताब दिखा, तो ये क्या हुआ कि आप झाँक रहे हैं, आपको बस पता चल रहा है कि ऊपर में कौन सा एलिमेंट है। तो यहाँ पर वही चीज, इसमें कुछ करना नहीं होता, सिस्टम डॉट, यहाँ पर पॉप और पीक में अंतर है। पॉप में क्या होता है, पॉप में मान लीजिए आप अगर पॉप करते हैं तो वन को प्रिंट तो करेगा, लेकिन वन को, वन को stack से बाहर भी कर देगा, यानी कि stack से वन गायब हो जाएगा, stack से निकल जाएगा। Stack में अब टॉप वाला एलिमेंट सेवन हो जाएगा, ये जो वन है ये stack से बाहर हो जाएगा, यानी कि ये डब्बा में से जो वन वाला जो किताब है ये बाहर निकल जाएगा और उसमें तीन, तीन किताब रह जाएगा, सेवन फाइव टू। आपको समझ में आया? लेकिन पीक जब भी आप करेंगे तो आप ऊपर से झाँक रहे हैं, आप चेक कर रहे हैं कि कौन सा जो किताब है वो ऊपर में रखा हुआ है, तो वन वाला किताब यहाँ पर ऊपर में रखा हुआ है। तो यहाँ पर पीक में कुछ नहीं करना, यहाँ पर टॉप पे जो एलिमेंट है उसको सिंपल सा प्रिंट करवा देना है। तो यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर चेक एम्प्टी चेक फुल, देखते हैं क्या क्या है। ओ क्या हो गया, एक सेकेंड। यहाँ पर चेक एम्प्टी हमने किया था, तो जब हमने कोई एलिमेंट नहीं डाला था तब वो क्या दिखा रहा था कि एम्प्टी है। अब चेक फुल करते हैं, चेक फुल नहीं होना चाहिए क्योंकि इसमें कोई एलिमेंट है ही नहीं। क्या हुआ, Proceed empty ओ चेक फुल चेक फुल का जो एल्स कंडीशन है, हमने यहाँ पर कोई मैसेज दिया ही नहीं। चेक फुल या अभी फुल तो है नहीं तो यहाँ पर कोई मैसेज दिया ही नहीं है तो वो मैसेज नहीं आ रहा है। अब हम लोग पुश करते हैं, मान लीजिए दो एलिमेंट हमने पुश किया, तो यहाँ पर पुश किया हमने एस, मतलब एस दिया हमने ऑब्जेक्ट और यहाँ पर वन पुश किया और एस दिया यहाँ पर ऑब्जेक्ट इलेवन पुश किया। अब पॉप करके चेक करते हैं, अब रन करते हैं, देखते हैं। अब रन किया हमने तो यहाँ पर देखिए 11 दिखा रहा है, क्योंकि टॉप पे जो एलिमेंट था लास्ट में जो हमने पुश किया था वो 11 था। अब देखिएगा जब हम लोग पिक करेंगे तो अब वन दिखाएगा, अब 11 नहीं दिखाएगा। इसको हमने पिक किया तो प्रोसीड किया हमने, यहाँ पर देखिए वन दिखा रहा है, ये 11 आपका ये पॉप का दिखा रहा है और यहाँ पर पीक का वैल्यू जो है वन दिखा रहा है। क्यों वन दिखा रहा है? क्योंकि 11 तो बाहर निकल गया ना, अब 11 तो है नहीं, यहाँ पर 11 तो बाहर निकल गया। अब पीक में क्या ऊपर से क्या दिख रहा है, सिर्फ वन दिख रहा है। अब इसको हम लोग वापस से रन करते हैं तो चेक एम्प्टी वाला जो मेथड है उससे कोई प्रिंट नहीं होगा, लेकिन चेक फुल वाला जो मेथड है उससे भी कुछ प्रिंट नहीं होगा। देखते हैं रन करके, यहाँ पर प्रोसीड करते हैं तो यहाँ पर देखिए कुछ भी प्रिंट नहीं हो रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर एल्स कंडीशन में कोई मैसेज दिया ही नहीं है चेक एम्प्टी और चेक फुल में। तो आशा करता हूँ कि आपको आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। तो वीडियो करिएगा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ वेबसाइट को विजिट ज़रूर करिएगा, क्योंकि वेबसाइट में बहुत ही अरेंज्ड फॉर्मेट में सब कुछ आपको मिलेगा, जैसे कि क्वेश्चन क्या है, क्या टॉपिक है, वीडियो क्या है, Source Code क्या होने वाला है, Source Code को कैसे, मतलब Source Code को समझना किस तरह से रिटर्न फॉर्मेट में मिलने वाला है, और भी यहाँ वहाँ पर आपको वेबसाइट का टेम्पलेट मिलने वाला है, प्लेलिस्ट मिलने वाला है, बहुत कुछ है और नया भी बहुत कुछ आने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं इसके अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।